नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर का जो काम किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। डायरेक्ट साइट से आपको सिर्फ 1000 SQUARE फिट में बनता हुआ घर का काम को दिखाऊंगा। आप देखिएगा कि कैसे सिर्फ 1000 SQUARE फिट में यहाँ पे तीन BEDROOM के साथ हॉल, डाइनिंग एरिया, किचन के साथ में टॉयलेट BATHROOM भी बनाया जा रहा है। इस घर का फ्रंट एलिवेशन है वो 40 Feet का है और बात कर लिया जाए इस घर का साइड एलिवेशन का तो वो 25 Feet का है, मतलब 25 Feet बाई 40 Feet में इस घर को बनाया जा रहा है। साइड एलिवेशन में पीछे का जो रूम है वहाँ पे आपको एक विंडो नज़र आ रहा है जो कि बॉक्स डिजाइन का है। सामने की तरफ यहाँ से मेन एंट्रेंस है, ये देख सकते हो। इसके साथ साथ बगल में देखिएगा तो और आपको ये दो विंडो है। वो जो विंडो आप देख रहे हो वो किचन के लिए है, बीच वाला विंडो है वो घर का हॉल और डाइनिंग एरिया के लिए है। आप अच्छा तरीके से समझ पाएँ, मैं साइज़ बाई बताऊंगा। घर के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि आखिर किस साइज़ में किस चीज़ को डिज़ाइन यहाँ पे किया गया है। दोस्तों, इस घर का जो फ्रंट है अगर इसका बात किया जाए तो ये दक्षिण मुखी घर है, मतलब साउथ की तरफ इस घर का जो फ्रंट एलिवेशन है उसे रखा गया है। और ग्राउंड के लेवल से चार Feet की ऊंचाई पे देखिएगा तो यहाँ पे इस घर के लिए प्लिंथ बीम का प्रयोग है वो किया गया है। अच्छा यहाँ पे हाइट लिया गया है। ये बीम आप इजली इस घर के लिए देख पा रहे हो। इसका जो लिंटल लेवल है वो इस घर के ग्राउंड के लेवल से सात Feet की ऊंचाई पे रखा गया है। लिंटल बीम भी आप यहाँ पे इजली है वो देख सकते हो, ये देख सकते हो, ये लिंटल बीम है। और जो घर से लेकर घर का जो नीचे का ग्राउंड लेवल है वहाँ से लेकर साढ़े दस Feet की ऊंचाई में आपको इस घर का जो छत है वो आपको देखने को मिलने वाला है। तो किस तरीके से काम किया जाएगा आने वाला दिन में मैं आप लोग को बताऊंगा, दिखाऊंगा। ये किचन के लिए एग्जॉस्ट फैन के लिए छोड़ा हुआ जगह है, ये आप देख पा रहे हो। अब ज़्यादा देर नहीं करेंगे, चलेंगे डायरेक्ट घर के अंदर और देखेंगे कैसा काम किया जा रहा है। जो मेन डोर है अगर उसका साइज़ का बात कर लिया जाए तो चौड़ाई के मामले में चार Feet है, हाइट के मामले में सात Feet है, मतलब सात Feet बाई चार Feet का यहाँ पे मेन गेट है वो रखा गया है। बहुत अच्छा तरीका से यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हो, देखिएगा किस तरीके से सिर्फ एक हज़ार SQUARE फिट में घर को अच्छे तरीके से बनाया गया है। तो ये रहा इस घर का मेन एंट्रेंस। जैसे ही आप घर में एंटर करते हो आपको मिल जाता है हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया। ये आप देख पा रहे हो, पीछे की तरफ रूम वगैरह निकाला गया है। और इसके लेफ्ट साइड में देखिएगा तो यहाँ पे इस घर के लिए किचन है। ये हॉल के लेफ्ट साइड में यहाँ पे किचन है इस घर के लिए। वहाँ पे आपको लेकर चलूँगा, दिखाऊंगा किस तरीके से उसका काम है वो किया गया है और अंदर का brick work चल रहा है। और इसके दाहिने तरफ में आप देखिएगा तो यहाँ पे इस घर के लिए टॉयलेट और BATHROOM बनाया जा रहा है, जिसे ग्यारह Feet बाई आठ Feet में बनाया जा रहा है। अंदर भी लेकर चलूँगा और दिखाऊंगा कि किस तरीके से इससे डिजाइनिंग है वो किया गया है। तो देखिए यहाँ पे टॉयलेट और बाथ के लिए जगह है, अलग-अलग टॉयलेट और बाथ यहाँ पे बनाया जा रहा है, आप देख पा रहे हो। इसके साथ साथ पीछे की तरफ यहाँ पे तीन रूम भी निकाला गया है। चलिए मैं आपको अंदर का जो काम किया गया, वार्डरोब वगैरह बनाया गया, आप आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से पहला रूम, ये दूसरा रूम, इसके साथ साथ ये है इस घर के लिए तीसरा रूम। तो चलिए एक एक करके मैं जो भी अब तक का कंस्ट्रक्शन किया गया है, काम किया गया है, उसको दिखा देता हूँ। यहाँ से जैसे ही आप घर में एंटर होते हो, ये देख सकते हो कुछ इस तरीक़ा से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। और अगर इसका साइज़ के बारे में बात कर लिया जाए तो इसे 12 फीट बाई 11 फीट के साइज़ में बनाया जा रहा है, ये आप देख सकते हो। और इस तरीक़ा से यहाँ पे विंडो चार फीट बाई चार फीट का है, डबल विंडो के साथ यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। और यहाँ पे डबल वेंटिलेटर है, उसका यूज़ भी किया जा रहा है। तो देखिए इस तरीक़ा से यहाँ पे जो काम है वो किया जा रहा है। इसके साथ साथ यहाँ पे वार्डरोब के लिए जगह है वो छोड़ा गया है, ये देख सकते हो कुछ इस तरीक़ा से वार्डरोब के लिए जगह छोड़ा गया है, जहाँ पे फर्नीचर वर्क कराते हुए इस घर को और भी ज़्यादा अंदर से सुंदर बनाया जाएगा। और यहाँ पे एक आपको एक्स्ट्रा अलमीरा भी मिलने वाला है। छोटा घर है इसलिए सामान रखने में दिक्कत ना हो, इसके लिए जो मेन दरवाज़ा है रूम में आने के लिए उसी के ऊपर में इस तरीके से छज्जा का इस्तेमाल किया गया है। लगभग 19 इंची का ये निकला हुआ स्लैब देख पा रहे हो, जिसे जो लिंटल का बीम होता है उसी के साथ में कास्ट किया गया है और ये आपको छज्जा मिल जाएगा, ये देख सकते हो। इसके बाद में फिर brick work है वो किया जाएगा। इसके बगल वाला जो रूम है इसके बारे में भी हम लोग जान लेंगे कि किस तरीक़ा से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। ये देखिए वो बीच वाला रूम है और इसका दरवाज़ा की बात किया जाए तो साढ़े तीन फीट बाई सात फीट का साइज़ का रखा गया है, जो कि चौखट के बाद आपको फ्री तीन फीट बाई सात फीट के आसपास में मिलने वाला है। यहाँ पे देखिएगा तो आपको एक मिल जाता है विंडो। इसके साथ साथ यहाँ पे भी एक वार्डरोब है। वार्डरोब आजकल ज़्यादातर लोग अपने घर में बनवा रहे हैं, पहले अलमीरा बनाते थे, इसी को बाहर की तरफ निकालते हुए वार्डरोब आजकल बनाया जाता है। उसके बाद ये देखिएगा तो यहाँ पे इस घर के लिए दूसरा छज्जा है, ये देख सकते हो दूसरा रूम में दूसरा छज्जा भी लगाया गया है। और इस तरीक़ा से छज्जा लगवा लेते हो तो आपका एक्स्ट्रा सामान है उससे आप रख सकते हो। याद रहे दरवाज़ा के ऊपर लगाते हो तो ज़्यादा इसमें डिस्टर्बेंस वगैरह भी नहीं आता है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं इस घर के मास्टर बेडरूम की तरफ, जो कि दोनों रूम की अपेक्षा में अब तक का ये बड़ा रूम है। इसका साइज़ का बात कर लिया जाए तो इसे 12 फीट बाई 13 फीट का बनाया जा रहा है। यहाँ पे भी आपको एक विंडो यहाँ पे नज़र आ रहा है, आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो। और इसके साथ साथ आप यहाँ पे देखिएगा तो इस घर का जो सील लेवल है, जो विंडो का हाइट है, यहाँ सर बहुत सारे लोग का कन्फ्यूज़न होता है। तो घर के ग्राउंड के लेवल से तीन फीट के आसपास का ऊंचाई में आपको रखना है विंडो सील लेवल, सात फीट की ऊंचाई में आपको रखना है घर के लिए लिंटल। जिस तरीके से यहाँ पे काम है वो किया गया है, देख सकते हो।
और इसके साथ साथ अगर बात किया जाए घर का जो छत का हाइट का, तो 10 या फिर साढ़े दस फीट के आसपास आप रख सकते हो। इस रूम में भी आप देखिएगा तो आपको एक छज्जा जो निकला हुआ है वो नज़र आएगा। तीनों रूम में इस तरीके से छज्जा यहाँ पे निकाला गया है। और size मैंने बताया कि ग्यारह फीट बाई ग्यारह फीट, फिर ग्यारह फीट बाई ग्यारह फीट, उसके बाद फिर बारह फीट बाई तेरह फीट के size में यहाँ पे रूम को बनाया गया है। ये हॉल है, देखिए एक बार फिर से समझिए, वहाँ से एंटर करते हुए ये हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया है, उधर आपको टॉयलेट बाथ मिल जाता है। उसके साथ साथ हॉल और डाइनिंग एरिया का जो दूसरा छोर है वहाँ पे आपको मिल जाता है किचन। ये देख सकते हो, अभी लेकर चलूँगा, दिखाऊंगा। और उसके साथ साथ ये देखिए, और पीछे वाला हिस्सा में आपको तीन BEDROOM देखने को मिलता है। ये हो गया किचन, इस तरीके से बनाया जा रहा है। हालांकि यहाँ पे मॉडुलर किचन बनाया जाएगा। नीचे में आपको स्लैब का काम किया हुआ नजर आएगा। और यहाँ पे देखिएगा लिंटर लेवल में इसमें भी दोनों तरफ से छज्जा है वो दिया गया है, इजीली आप देख पा रहे हो। यहाँ पे आगे हो गया एग्जॉस्ट फैन के लिए जगह यहाँ पे दिया गया है, नीचे में विंडो वगैरह हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हो। और इस तरीक़ा से यहाँ पे काम को किया जा रहा है। इस इधर का पार्ट का बात कर लिया जाए इस साइड का, तो यहाँ पे आपको तीनों रूम है वो निकाला गया है। बीच में हॉल डाइनिंग एरिया, हॉल के दाहिने तरफ आपको मिल जाता है टॉयलेट बाथ, उसके साथ साथ आपको बाएं साइड में मिल जाता है किचन। तो इस तरीक़ा से इस घर को बनाया जा रहा है, इजीली आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि सिर्फ 25 फीट बाई 40 फीट, मतलब सिर्फ 1000 SQUARE फिट में तीन BEDROOM के साथ हॉल, डाइनिंग एरिया, किचन के साथ में टॉयलेट BATHROOM बनाया जा रहा है। शायद आपने गौर किया होगा कि इस घर में किसी भी तरह का कॉलम का इस्तेमाल नहीं किया गया है। हालांकि यहाँ पे प्लिंथ बीम और लिंटर लेवल पे बीम जरूर प्रोवाइड किया गया है। जैसे ही इस घर के ठेकेदार से हमारा अच्छे तरीके से बातचीत होता है, रेट एनालिसिस करते हुए अब तक का जो खर्चा हुआ है वो वीडियो भी मैं आप लोग के लिए बहुत ही जल्द अपलोड करने वाला हूँ। जैसे इस घर को कंप्लीट किया जाएगा वैसे मैं आप लोग के लिए और भी ज़्यादा वीडियो इस घर का लाऊंगा, आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से इस घर को कंप्लीट किया गया और कितना का खर्चा आया। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you so much.